हिमाचल प्रदेश के जिला ऊना के बंगाना क्षेत्र में जंगल की आग बुझाते झुलसकर जान गंवाने वाले वनरक्षक को प्रशासन ने तिरंगा ओढ़कर अंतिम विदाई दी। वन मंत्री राकेश पठानिया ने कहा कि राजेश कुमार को तिरंगे में उड़ाकर अंतिम विदाई दी जा रही है। बलिदान की तरह ही अंतिम संस्कार किया जा रहा है। वन मंत्री सुबह ही वन रक्षक राजेश कुमार के घर पहुंच गए थे। इसके अलावा उपायुक्त और पुलिस अधीक्षक भी मौके पर पहुंच गए। वन मंत्री ने कहा कि वनरक्षक की पत्नी को आधा वेतन पेंशन के रूप में आजीवन मिलता रहेगा। इसके अलावा बच्चों को नौकरी भी दी जाएगी। वन रक्षक राजेश कुमार जंगल की आग को बुझाते हुए झुलस गए थे। दो दिन के बाद उनका पीजीआई चंडीगढ़ में निधन हो गया था। वन रक्षक राजेश कुमार के हौसले को सलाम किया जाएगा। राजेश कुमार ने अपनी जान की परवाह ना करते हुए वन संपदा व जीव जंतुओं को बचाने के लिए अपने प्राण तक गंवा दिए। राजेश कुमार पहले डिस्पैच में थे। वह हाल ही में वनरक्षक के पद पर तैनात हुए थे, लेकिन वह अपने काम को लेकर बेहद संजीदा थे। पूरी ईमानदारी के साथ वह अपने कर्तव्य का निर्वहन कर रहे थे। जंगल में लगी आग पर काबू पाने के लिए वे एक छोर पर अकेले ही जुटे। इसी दौरान तूफान चलने के कारण आग बेकाबू हो गई और वो भी इसी चपेट में आकर 90 फीसदी तक झुलस गए थे। गंभीर हालत में उन्हें स्थानीय अस्पताल पहुंचाया गया, लेकिन बंगाना से ऊना और वहां से पीजीआई चंडीगढ़ के लिए रेफर कर दिया गया। दो दिन बाद उनका निधन हो गया। ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए ENTV के फेसबुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर करें।